हेलो फ्रेंड्स, मैं सुमन कौशिक मेरे चैनल में आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज मैं पुरानी चूड़ियों और बुकरम की सहायता से एक बहुत ही सुंदर door hanging बनाना बताऊंगी। उसके लिए मैंने एक बुकरम, ऊन और कुछ चूड़ियाँ ली हैं। पहले स्टेप में हम इसको ऊन को चूड़ी के ऊपर से लपेट देंगे। इसमें ऐसे करके पहले फांस लगा लेंगे, उसके बाद हम इसको लपेटना शुरू करेंगे। धागा एक धागे के ऊपर से नहीं आना चाहिए, बराबर चलना चाहिए। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी, नम्र निवेदन करूंगी, यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी प्रेस कीजिए ताकि मेरे हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास पहुंच सके। अब मैं इसको किसी ग्लू या फिर फेविक्विक की सहायता से सेपरेट कर दूंगी। स्टेप टू में हम फ्लावर बनाएंगे। उसके लिए मैं एक पेंसिल के ऊपर से ऊन लपेट करके इसको ऐसे निकाल के और इसमें गांठें लगा देंगे। ये थोड़ी सी खींच के हमें लगानी है। इस तरह से एक्स्ट्रा धागे को हम काट देंगे। अब इसको चूड़ी के ऊपर से बांध देंगे। आप देख रहे हैं जैसे मैंने बीच में इसको लगाया है वैसे ही आप लगाना है, कितने अच्छे से बन गया है। इसी तरह हम सभी चूड़ियों को तैयार कर देंगे और किसी ग्लू की सहायता से या फिर कोई भी केमिकल ऐसा हो जिसके साथ आप चिपका सकें, मोतियों को इनके ऊपर से चिपका देंगे ऐसे। और स्टेप फोर में हम pom pom flowers बनाएंगे। इसके लिए उसी फ्लावर को मैंने बीच में से काट लिया है और ये pom pom flowers बनके तैयार हो गए। इसमें जो धागे लंबे हैं उनको भी हम हटा देंगे कैंची की सहायता से। और अब हम एक सुई की सहायता से उसमें एक मोती डाल करके धागे में से पीछे से फिर से सुई को निकालेंगे ताकि ये मोती सेपरेट हो जाए। और अब इस फ्लावर में से धागा निकाल करके इसमें मोती डालेंगे। ऐसे एक एक मोती करके हम डाल देंगे। ये मोती डल चुके हैं। अब हम दूसरे मोतियों को भी ऐसे ही pom pom flowers में से डाल लेंगे। मैंने पूरे वीडियो में स्टेप by स्टेप इसकी बनाने की विधि दी है, आप पूरा वीडियो प्लीज़ ज़रूर देखें और वीडियो लाइक, शेयर और कमेंट आप ज़रूर करें और प्लीज़ प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। अब हम इसको बांध देंगे। बीच वाला फ्लावर थोड़ा सा लंबा हमें रखना, उसमें दो मोती एक्स्ट्रा लगाएंगे। ये मैंने यहाँ पे गांठ मार के इसको सेपरेट कर दिया है। गांठ थोड़ी सी खींच के लगाना है। जो एक्स्ट्रा धागा निकल गया उसको हम काट देंगे। ये बन करके तैयार हो गई हैं लड़ियाँ।
अब हम बुकरम का लेंगे। ये आप अपने डोर के अकॉर्डिंग लीजिए, अपने डोर के नाप के अकॉर्डिंग। इसमें मैंने रेड कलर का कपड़ा यूज़ किया है, आप कोई भी कपड़ा इसमें आप अपनी ऊन से मैच करता हुआ कपड़ा ले सकते हैं और इसको ऐसे करके सिलाई कर लेंगे। इसकी हमने सिलाई कर दी है, आप इसको हाथ से या फिर मशीन से सिल सकते हैं। अब हम मैरून और येलो कलर के एक एक फ्लावर को इसके ऊपर से ऐसे रखेंगे। इसको मैं एक सुई की सहायता से सिलूँगी। सुई को ऐसे नीचे की साइड से लेंगे और इसमें डालेंगे एक मोती। मोती को डाल करके हम फिर को फिर से सुई को नीचे की साइड निकाल करके उधर दो तीन गठाने लगा देंगे ताकि धागा खींचे नहीं और फ्लावर हिले नहीं इस तरह से। अब ऐसे करके मैं सभी फ्लावर्स को पट्टी के ऊपर लगा दूंगी। सभी में एक एक मोती डालते जाएंगे। प्लीज़ प्लीज़ आप वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक भी करें। अगर आपको इसमें कुछ समझ में नहीं आता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। सभी फ्लावर पट्टी पे लग चुके हैं इस तरह से। अब मैं एक सुई की सहायता से लटकन को इसके साथ में सील दूंगी। इसको यहाँ पे ऐसे करके सील देंगे। इसी तरह हम पूरी लटकनों को थोड़ा-थोड़ा गैप देते हुए लगाएंगे ताकि नीचे के जो फ्लावर हैं वो एक दूसरे के ऊपर नहीं आए। आप देख रहे हैं कितना अच्छा लग रहा है हमारा door hanging. Thanks for watching. मेरे वीडियोस देखने के आपका बहुत बहुत धन्यवाद।